आज हम लोग बात करेंगे भारतीय सेना के उस ऑपरेशन के बारे में जो चीन के खिलाफ किया गया था। इस ऑपरेशन का नाम Operation Snow Leopard था। दोस्तों, जब People's Liberation Army ground forces ने कब्जे वाले तिब्बत में एक वार्षिक सैन्य अभ्यास की आड़ में पूर्वी लद्दाख में तेज़ी से अपनी सेना को आगे की स्थिति, चोटियों और घाटियों पर कब्जा करने के लिए जब भेज दिया था, तो उस समय भारतीय रक्षा बलों द्वारा चीनी सैन्य हिमाकत को पर्याप्त गंभीरता से नहीं लिया गया था, क्योंकि हिमालय में ऐसी घुसपैठ असामान्य नहीं थी, जहाँ सीमाओं को कड़ाई से परिभाषित नहीं किया गया था। दोनों पक्ष दरअसल नियमित रूप से एक दूसरे की सीमा वाले क्षेत्रों पर दावा करते रहे, लेकिन इस बार चीन किसी भी समझौते या संधि के मोड़ में नहीं था। उनकी अकारण आक्रामकता दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। जून के मध्य तक चीज़ें स्पष्ट हो गई, क्योंकि चीन ने पत्थरों, तलवारों और गदाओं जैसे आदिम हथियारों का उपयोग करके भारतीय सेना के वार्ताकारों पर गलवान घाटी में कायरतापूर्ण हमला कर दिया। चीन की नापाक मंशा साफ थी। दूसरे देशों को कमज़ोर करने के लिए अपने जैविक हथियार का इस्तेमाल करते हुए वह अपने पड़ोसियों से सैन्य रूप से ज़मीन हड़पना चाहता है और भारत निश्चित रूप से चीन के सैन्य रूप से लड़ने के लिए सबसे अच्छी स्थिति में उस टाइम नहीं था। तो भारत ने क्या काम किया दोस्तों? भारत ने जवाबी हमला किया। भारत ने क्या किया, जब चीन की सेना के साथ स्थानीय कमांडरों के बीच चल रहे गतिविधि को हल करने के लिए कई फ्लाइंग बैठकें आयोजित की गई। हालाँकि चीनी पक्ष ने शांतिपूर्ण समाधान की दिशा में कोई प्रयास नहीं किया, बल्कि अशिष्टता और अवास्तविक मांगों का सहारा लिया। स्पष्ट था कि कूटनीति काम नहीं करने वाली थी। चीनी आक्रमण के लिए आक्रामक सैन्य कार्रवाई अब समय की आवश्यकता थी। एनएसए के नेतृत्व वाली तीनों सेनाओं की बैठक के दौरान चीनी सेना पर लाभ उठाने के लिए दक्षिण पैंगोंग त्सो झील के ऊंचाइयों पर कब्जा करने का निर्णय लिया गया। महीनों की योजना के बाद भारतीय सेना आखिरकार ऑपरेशन के लिए तैयार हो गई और सेना प्रमुख और जीओसी सेना उत्तरी कमान ने हरी झंडी दे दी। ऑपरेशन का नेतृत्व भारतीय सेना के विशेष बलों के सैनिकों द्वारा किया जाना था, जो बहुत अधिक ऊंचाई वाले पहाड़ी युद्ध में माहिर थे। विशेष रूप से मायावी स्पेशल फ्रंटियर फोर्स इकाई के सैनिक स्थानीय तिब्बत आबादी से साथियों बने हैं, जो निम्न ऑक्सीजन स्तर और लद्दाख की ठंड के आदी हैं, क्योंकि ठंडी के कारण इस इलाके में ऑक्सीजन की कमी हमेशा बनी रहती है। उनतीस अगस्त की रात को भारतीय सेना की खुफिया शाखा ने दक्षिणी पैंगोंग त्सो की चोटियों की ओर चीनी सेना के सैन्य गतिविधियों का पता लगाया। दक्षिणी चोटियों पर कब्जा करने में चीनियों को पहले से रोकने के लिए आक्रामक टीमों के लिए तत्काल हरी झंडी जारी कर दी गई थी। रात के अंधेरे को कवर के रूप में उपयोग करते हुए विशेष बल के प्लाटून कमांडरों के नेतृत्व में चोटियों की ओर सैनिक आगे बढ़े। कम ऑक्सीजन के स्तर और ठंड के तापमान से जूझते हुए समुद्र तल से बावन सौ मीटर की ऊंचाई तक पहुँचने के लिए कैप्चरिंग टीमों ने औसतन दो तीन किलोमीटर पैदल यात्रा की। आगे बढ़ते चीनी सैनिक जब वे शीर्ष के पास पहुँचे तो उन्होंने खुद को भारतीय सैनिकों द्वारा पूरी तरह से घिरा हुआ पाया, जो पहले से ही ऊँची चोटियों पर अपनी पोजीशन ले चुके थे। हालाँकि तीन चोटियाँ चीनी ठिकानों से निकटता के कारण चीनी के हाथों में उस समय चीनी सैनिकों के हाथों में चली गई। भारतीय सैनिकों ने अपनी पोजीशन को बनाने के लिए उन्हें दरकिनार करते हुए इन कब्जा की गई चोटियों के आसपास अपनी पोजीशन बना ली। चीनी सैनिकों से निपटने के लिए भारतीय सेना मागर हिल, मुखपारी टॉप, रेजांगला और रेचिनला की सभी चोटियों पर सफलतापूर्वक कब्जा कर लिया था। ये चोटियाँ रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे चीनी मोल्दो गैरिसन और पूरे स्पैंगुर झील को जोड़ने वाली सड़क को साफ-साफ देखती हैं। एक भारतीय आक्रमण अनिवार्य रूप से स्पैंगुर गैप के प्रवेश बिंदु को रोक सकता था। इस प्रकार स्पैंगुर झील पर चीनी नियंत्रण पूरी तरह से समाप्त किया जा सकता था। कुछ ही समय बाद भारतीय सैनिकों ने चोटियों पर कब्जा कर लिया। भारतीय सैनिकों के बेड़े में टी नाइन्टी भीष्म और T seventy two Ajay tank शामिल थे और B M P two Sarath infantry लड़ाकू वाहन ने रेजांगला दर्रे पर चढ़ाई शुरू कर दी। आगे बढ़ते चीनी सैनिकों ने कुछ सुविधाजनक पोजीशन पर कब्जा करने की कोशिश तो की, लेकिन जब उन्हें पता चला कि भारतीय रक्षा बलों ने चोटियों पर नियंत्रण कर लिया है तो वे पूरी तरह से आश्चर्यचकित हो गए। कुछ स्थानों पर पारंपरिक एलएसी को एक किलोमीटर से अधिक पार करके चीनी ठिकानों को नज़रअंदाज करते हुए भारतीय स्थिति को और सुरक्षित कर लिया गया। चीनी सैनिकों ने भारतीय किलेबंदी के नीचे स्थिति लेने की कोशिश की, लेकिन वे कुछ ही थे और वापस लौट गए। स्पैंगुर के गैप के उत्तर की चोटियाँ स्पैंगुर गैप गैप के black top, yellow bump, helmet top PT हैं। इक्यावन सड़सठ और ठाकुंग हाइट्स ये सभी चोटियाँ भारत और चीन के बीच वर्चुअल एलएसी पर हैं। एक ब्लैक टॉप को छोड़कर जो चीन की तरफ पड़ता है। उनतीस अगस्त की रात के दौरान हेलमेट टॉप और येलो बम्प चीनी सेना के कब्जे में आ गए, जबकि अन्य सभी निकटवर्ती ऊंचाइयों पर भारतीय सैनिकों ने पोजीशन ले लिया। येलो बम्प और हेलमेट टॉप पर चीनी पोजीशन से खतरे को भांपते हुए भारतीय सैनिकों ने अपने सामरिक लाभ को और बढ़ाने के लिए चीनी सैनिकों के आसपास के ठिकाने को सुरक्षित कर लिया। येलो बम्प और रिजलाइन से भारतीय स्थिति चीन के सीधे मैल्दो गैरिसन को पूरी तरह से दृष्टि प्रदान करती है, जो भारत के लिए एक बड़ा रणनीतिक लाभ था। किसी भी समय संघर्ष की स्थिति में भारतीय पोजीशन सटीक आर्टिलरी फायर या हवाई हमले के साथ चीनी सैनिकों को पीछे हटने के लिए मजबूत कर मजबूर कर सकता था। धन्यवाद। चैनल पर इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।